जय बोलो देवाधिदेव एक हजार आठ श्री भगवान महावीर स्वामी की।
जय जय जय।
अहिंसा परमो धर्म की।
जय जय जय।
परम पूज आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज की।
की जय जय जय। परम पूज्य प्रमाणिक संत महामना मुनिराज Praman Sagar जी महाराज की। परम पूज्य विराट सागर जी महाराज की। चूलगिरी बावन गजा सिद्ध क्षेत्र की।
सघन धूप हो, प्रचंड धूप, शरीर झुलस रहा हो और ऐसी स्थिति में किसी छायादार वृक्ष का लाभ मिल जाए तो वहाँ पहुँचते ही एक अलग प्रकार की सुकून की अनुभूति होती है। जिन्हें भी धूप से व्याकुलता की अनुभूति होती है वे सब छाया की तलाश करते हैं। छाया सबको चाहिए। आज बात मैं आपसे उसी छाया की करूँगा जो प्रवचन की श्रृंखला चल रही थी। चा के बाद चा में चुनौती थी, छा में छाया है और छत्र छाया है। सबसे पहली बात, अपने मन से पूछो, क्या तुम्हारा मन छाया खोजता है, छाया चाहता है? तो छाया की तरफ तुम्हारा रुझान तभी बढ़ेगा जब तुम्हें धूप से आकुलता होगी। जिस संसार में तुम रह रहे हो, अपने मन से पूछो, सब कुछ ठीक ठाक लग रहा है, अच्छा है, मस्त है, सब अपने अपने में मस्त है, तो फिर उन्हें किसी छाया की जरूरत नहीं। जिन्हें धूप सुहाती है वो छाया की ओर कभी नहीं बढ़ते। छाया की ओर वे ही अग्रसर होते हैं जिन्हें धूप की वेदना से व्याकुलता की अनुभूति होती है।
मैं पूछ रहा हूं, जिस संसार में झूठ जी रहे हो, क्या अनुभव कर रहे हो? प्रचंड गर्मी या सुख शांति? जिसे संसार में ही शीतल छांव अनुभूति में आए वो वहीं रम जाएगा। हमारे यहाँ कहा गया, यो यत्र निवसन्नास्ते सतत्र कुरते रति, जो जहां रहता है वहीं रम जाता है। तुम लोग संसार के दुखों की बातें जरूर करते हो, लेकिन तुमको भाता वही दुख है। तप रहा है शरीर, पसीना बह रहा है, तकलीफ भी पा रहे हो, बचने की बात भी कर रहे हो, कहा जा रहा परेशान क्या हो रहे हो, थोड़ी दूर आगे जाओ, वो छायादार पेड़ है उसके नीचे आ जाओ, सारा तप ताप दूर होगा। मन कहता हम यहीं ठीक है, वहां तक कौन जाए। तो बताओ संताप मिटेगा? नहीं मिटेगा। छाया पाना चाहते हो, छाया खोजो। हमने छाया भी चाहा है, पर कैसे? छाया भी चाहा है तो कैसे? जलते हुए बांस के पेड़ के नीचे जाकर। जलते हुए पेड़ के बांस के नीचे, बांस के पेड़ के नीचे जाकर कोई व्यक्ति छाया खोजे, शीतल छाया खोजे, क्या होगा? तुम किसकी छांव में हो? तुमने किसका आश्रय लिया, किसका आलंबन लिया? ये बहुत महत्वपूर्ण है। जो अर्थ का आलंबन लेते हैं वो जिंदगी भर झुलसते हैं, जो परमार्थ का आश्रय लेते हैं उनका संताप मिटता है। तुम्हें तय करना है कि तुमने आखिर आलंबन किसका लिया, अर्थ का या परमार्थ का, भोगों का या वैराग्य का, किसका लिया, धन का या धर्म का, परमात्मा का या संसार का? कहां तुम्हें अच्छा लगता है?
अभी तो सबकी बातें उल्टी है। उजाड़ से लगा चुका उम्मीद में बाहर, बाहर की, निदाग से लगा चुका उम्मीद में तुषार की, उजाड़ से लगा चुका उम्मीद में मरा बाहर की, मरुस्थली मरीच का सुधामयी मुझे लगे। निदाग से लगा चुका उम्मीद में बाहर तुषार की, उजाड़ से लगा चुका बसंत की बहार की, निदाग से लगा चुका उम्मीद में तुषार की, उजाड़ से लगा उम्मीद की बसंत की बहार की, मरुथली मरीच का सुधामयी मुझे लगी, उजाड़ से लगा चुका उम्मीद में बहार की। दिनकर जी की ये पंक्ति आज अचानक याद आ गई। निदाग से उम्मीद की, वो लगा चुका उम्मीद में तुषार की। कोई आग में पानी खोजे उसको क्या मिलेगा? कोई मरुस्थल में बाहर खोजे उसको क्या मिलेगा? कोई उजाड़ में वसंत खोजे उसको क्या मिलेगा? तुम क्या खोज रहे हो और क्या पा रहे हो, तुम्हें देखने की जरूरत है। सवाल छाया का है। संत कहते हैं, खूब धूप में जीवन जी लिया, छाया में आ जाओ। कहाँ आ जाओ? छाया में आ जाओ। चार शब्द हैं। छाया में आना, छाया देना, छाया पड़ना और छाया मिटाना। क्या चार वाक्य है। छाया में आना, छाया में आओ। किसकी छाया में आओ? धर्म की छांव में आओ, प्रभु की छांव में आओ, गुरु की छांव में आओ, तब तुम्हारे जीवन का ये संताप मिटेगा, जीवन में बदलाव घटित होगा। मन में आता है भाव कि मैं पूरी तरह धर्म की छांव में आ जाऊं। कोई व्यक्ति जिसके सामने बड़ा सारा ये बरगद का पेड़ है, उसके बाद भी प्रचंड धूप में बैठा है और बार बार कह भी रहा बहुत गर्मी है, बहुत गर्मी, बहुत गर्मी, उसको क्या कहेंगे? हाँ, मूर्ख कहेंगे। कहाँ है वो? कहाँ है? छाया तुम्हारे पास सुलभ है, पर चल के तो तुम्हें जाना पड़ेगा।
ध्यान रखना, पेड़ छाया देता है, पर किसे? जो उसके शरण में आता है। छाया में आना पड़ेगा। आप लोग बोलते तो तेरी छत्र छाया प्रभु और मेरे सर पर हो, तो सर आए तब तो छाया है, हाँ? सर आए तब तो छाया है। मुझे छाया में आना है, ये लक्ष्य रखो। पर क्या करे, छाया में क्यों नहीं आ पाते पता है? तुम लोगों के ऊपर छाया पड़ी हुई है। किसकी छाया? माया की छाया। जिसके हृदय में माया की छाया पड़ी है वो धर्म की छाया में आ नहीं सकता। इस माया की छाया से अपने आप को बचाओ, बहुत खतरनाक है। आप लोग बोलते हैं महाराज इस पर छाया पड़ गई, और किसी के ऊपर जब कोई छाया पड़ जाती है तो उसकी छाया मिटाने के लिए क्या करते हैं आप लोग? गुनिया, तांत्रिक, ओझा के पास जाते हैं और झाड़ फूंक कराते, टोना टोटका करते, कैसी इसकी छाया मिट जाए, है ना? बहुत लोग हैं, छाया पड़ती है तो आप छाया मिटाते हैं, पता नहीं झाड़ फूंक से कोई छाया मिटती कि नहीं और कोई छाया असल में पड़ती है कि नहीं। पर लोक में ऐसी ख्याति है कि छाया पड़ती है तो छाया मिटाने वाले भी हैं। पर बंधुओं, तुम्हारी इस ऊपरी छाया के साथ मिटाने की बात दिखती है, लोग करते हैं, उन पर विश्वास करते हैं, भरोसा करते हैं। उस छाया को तो तुम देखो तो किसी के ऊपर कुछ दिनों की छाया होती है, बनती पड़ती है और मिटती है, पर तुम्हारे मन में जो माया की छाया पड़ी है अनादिकाल से, उसको कौन मिटाएगा? उसको मिटाने के लिए कोई झाड़ फूंक की जरूरत नहीं है। उसके झाड़ मिटाने के लिए किसी टोने टोटकी की जरूरत नहीं है। उसको मिटाने के लिए किसी तंत्र की आवश्यकता नहीं है। उसको मिटाने के लिए क्या करने की आवश्यकता है? कुछ नहीं करना, केवल भगवान की शरण में आने भर की देर है। एक बार भगवान की शरण में आ जाओ, सारी माया दूर भाग जाएगी।
कहते हैं कि गरुड़ को देखते ही चंदन से लिपटे हुए सांप के बंधन भी शिथिल हो जाते हैं। दिखा ना? शिथिली भवंती, एक ही भाव स्तोत्र में। कि गरुड़ को देखते ही चंदन से लिपटे हुए अजगर जैसे भीम का सर्प के बंधन भी ढीले हो जाते हैं। तो ऐसी भगवान की शरण में आते ही तुम्हारी सारी माया सिमट जाती है, समझे? तो छाया में आओ, माया मिटाओ, माया की छाया से अपने आप को बचाओ, जीवन की वास्तविकता को समझो, किसमें मेरा हित है इसे जानने की कोशिश करो। जब ये बात हमारे समझ में आएगी तब हम अपने जीवन के बेहतरी के लिए कुछ कर सकेंगे, अपना कल्याण कर पाएँगे। तो पहली बात, छाया में आओ। एक बार मुझसे पूछा, महाराज भगवान के ऊपर तीन छत्र क्यों लगाए जाते हैं? भगवान के ऊपर तीन छत्र क्यों लगाए जाते हैं? क्या भगवान को धूप लगती? बच्चे ने पूछा मुझसे और बहुत बेबाकी से सवाल किया कि भगवान के ऊपर तीन छत्र क्यों लगाए जाते हैं? क्या भगवान के ऊपर धूप लगती? भगवान को धूप लगती? और ये भी बात है कि आदमी को धूप लगे तो एक छत्र से ही काम हो जाता है, भगवान को तीन छत्र की क्या आवश्यकता है ना? आपके मन में कभी ऐसा सवाल आया? नहीं आया होगा, लेकिन ये सवाल उठना चाहिए, गलत नहीं उठा। उसने मुझसे पूछा, हमने कहा ध्यान रख, भगवान के ऊपर ये तीन छत्र इसलिए नहीं कि भगवान को छाया चाहिए, भगवान तो खुद सारे संसार के लिए छाया बनकर आए हैं, उनको छाया की जरूरत नहीं है। ये तीन छत्र इस बात का प्रतीक है कि तीन लोक में यदि कोई छाया है तो केवल भगवान के चरणों में है और कहीं छाया नहीं। ये तीनों लोक की छाया यहाँ है। तीन लोक के प्राणियों को छाया अगर मिलती तो यहां मिलती, शाश्वत छांव, स्थायी छांव, सुखद छांव यदि कहीं है तो भगवान के पांव में है और कहीं ठाव नहीं है। आओ भगवान के छांव में आओ, दूसरा ठाव नहीं, यही एक छाया, इसलिए तीन छत्र रखते हैं।
और आप लोग क्या सोचते हैं, हम भगवान पर छतर लगा देंगे तो भगवान की मेरे ऊपर छत्र छाया हो जाएगी। बहुत छत्र लगाते लोग, कई कई जगह तो छत्र के नाम पर झूमर हो जाते हैं। तीन छत्रत्रय प्रातिहार है। कई बार मैं देखता हूँ लोग अभिषेक करते हैं ना, तो जो छत्रत्रयम तो विभाति शशांक आता ऐसा हाथ करते हैं, जैसे लगता है भगवान के ऊपर छत्र कर रहे हैं। नहीं, भगवान मैं आपकी छाया में हूं, आपकी शरण में हूं, आपकी छाया मुझ पर बनी रहे, यानी आपकी शरण मेरे जीवन की अंतिम सांस तक कायम रहे, भाव भाव में न छूटे। ये भाव है। ऐसा भाव अगर हृदय में जगा लोगे, जीवन बदल जाएगा। तो छाया मेरे ऊपर छाया किसकी हो? भगवान की। कब होगी? जब तुम आओगे। तुम आओगे। एक बात बता दूं, धूप तो फिर भी जहां तुम हो वहां आ जाए, छाया के लिए तो तुम्हें जाना पड़ेगा। दुख मनुष्य को कहीं भी मिल सकता है, सुख के लिए तो हमें पुरुषार्थ करना पड़ता है, है ना? तो इससे बचना चाहते हो तो छाया में आओ। जीवन बीत गया धूप में झुलसते झुलसते, आओ छाया। ऐसी छाया की मत पूछो। लेकिन क्या करे, कभी-कभी ऐसा हुआ कि छाया के लिए हमें ऑप्शन मिला, एक तरफ कल्प वृक्ष था और एक तरफ थुहर था। हमने कल्प वृक्ष की उपेक्षा की और थुहर को स्वीकार कर लिया। थुहर के नीचे छाया नहीं, असली छाया को पहचानो। अल्पकालिक राहत कहीं भी मिल जाए, सुबह शाम की धूप से बचने के लिए थुहर की भी छाया मिल जाती है, लेकिन दोपहरी की प्रचंड धूप से तो तुम्हें बरगद की छांव ही बचा पाएगी। ये समझना, तुम्हारे जितने भी आश्रय और आलंबन है वो अल्पकालिक सुख दे सकते हैं, थोड़ी बहुत राहत और सुविधा दे सकते हैं, पर जीवन में स्थायी सुख और आनंद की अनुभूति तो धर्म की छांव में ही मिलेगी, क्योंकि बाकी सब थुहर है, ये कल्प वृक्ष है, इसकी शरण में आओ।
पहचानो इसके मूल्य को, पहचानो इसके महत्व को, तो छाया में आना, फिर छाया देना। छाया कौन देता है? धर्म की छांव में आओगे तुम समर्थ बनोगे। दूसरों को छाया कौन देता है? जो खुद तपता है। कौन था? जो खुद तपता है वो औरों को छाया दे पाता है। तुम तपोगे, समर्थ बनोगे, तब तुम औरों को छाया दे सकोगे। अपने आप को समर्थ बनाओ, तपाने की कोशिश करो, जिससे तुम समर्थ बनकर अपने लिए कुछ कर सको। तो छाया दें, पर पहले छाया में आओ तब तो दोगे। अभी तो खुद ही हाल बेहाल है। तो हम पहले छाया में आए, छाया दे तो चलो पूर्ण छाया न दे पाए तो अपनी सामर्थ्य के अनुरूप मेरे संपर्क और संसर्ग में जो है उसके हित में जितना अच्छा कर सकूं वो तो करूं। कोई दुखी पीड़ित तुम्हारे पास आता है किसी सहयोग और सहायता की अपेक्षा लेकर, तो तुम्हारा मन क्या होता है? उसको कुछ छाया देने का मन होता है या उपेक्षा करके उसे एक तरफ कर देते हो? पूछो अपने मन से, क्या करते हो? हाँ? संत कहते समर्थ होते हुए भी जो औरों की उपेक्षा करते हैं उनके सामर्थ्य पर ही प्रश्न चिन्ह लग जाता है। यदि तुम समर्थ हो तो तुम्हारा ये दायित्व है असमर्थों को समर्थ बनाओ, छाया दो, चूंकि तुम समर्थ हो। छाया पड़ना तो छाया तो पड़ी भी है, सही की छाया पड़े, गलत की छाया बहुत जल्दी पड़ती है। सही की छाया पड़े तो तुम्हारा जीवन निहाल होगा, और गलत छाया न पड़े उससे बचना है तो भगवान की शरण में आओ, गुरु की शरण में आओ। भगवान और गुरु की शरण में आओगे तो तुम्हारे जीवन में फिर किसी भी प्रकार की दुविधा कभी भी शेष नहीं रहेगी। ये जीवन को आगे बढ़ाने में समर्थ बनेगी। तो छाया देना, और कुछ लोग हैं जो छाया मिटाते हैं, यानी विध्वंस का काम करते हैं। छाया मिटाना एक बहुत बड़ा पाप है। कहते हैं किसी के छप्पर और छांव को छीन लिया, ये छाया मिटाना ये अनैतिक कर्म है। जीवन में कभी मत करना। छाया में आओगे तो छाया नहीं पड़ेगी, छाया देने लायक बनोगे, कभी किसी की छाया मिटा नहीं सकोगे, अपने जीवन को आगे बढ़ाओगे। तो ये आज छह की बात मैंने आपसे की, छत्र छाया, इसे अपनाओ। इसी स्वभाव के साथ मंगल भावना पूर्वक मैं विराम लूंगा। मंगल मंगल होए जगत में सब मंगलमय हो।
मंगल मंगल होए जगत में सब मंगलमय हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो।
कहीं क्लेश का लेश रहे ना दुख कहीं भी हो।
कहीं क्लेश का लेश रहे ना दुख कहीं भी हो।
मन में चिंता भय न सतावे रोग शोक नहीं हो।
मन में चिंता भय न सतावे रोग शोक नहीं हो।
नहीं बैर अभिमान हो मन में क्षोभ कभी नहीं हो।
नहीं बैर अभिमान हो मन में क्षोभ कभी नहीं हो।
मैत्री प्रेम का भाव रहे नित मन मंगलमय हो।
मैत्री प्रेम का भाव रहे नित मन मंगलमय हो।
मंगल मंगल होए जगत में सब मंगलमय हो।
मंगल मंगल होए जगत में सब मंगलमय हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो।
मन का सब संताप मिटे अरु आत्म उज्ज्वल हो।
मन का सब संताप मिटे अरु अंतर उज्जवल हो।
राग द्वेष और मोह मिट जाए आत्म निर्मल हो।
राग द्वेष और मोह मिट जाए आत्म निर्मल हो।
प्रभु का मंगल गान करे सब पापों का क्षय हो।
प्रभु का मंगल गान करें सब पापों का क्षय हो।
इस जग के हर प्राणी का हर दिन मंगलमय हो।
इस जग के हर प्राणी का हर दिन मंगलमय हो।
मंगल मंगल होए जगत में सब मंगलमय हो।
मंगल मंगल होए जगत में सब मंगलमय हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो।
गुरु हो मंगल प्रभु हो मंगल धर्म सुमंगल हो।
गुरु हो मंगल, प्रभु हो मंगल, धर्म सुमंगल हो।
मात पिता का जीवन मंगल, परिजन मंगल हो।
मात पिता का जीवन मंगल, परिजन मंगल हो।
जन का मंगल, गण का मंगल, मन का मंगल हो।
जन का मंगल, गण का मंगल, मन का मंगल हो।
राजा प्रजा सभी का मंगल, धरा धर्म में हो।
राजा प्रजा सभी का मंगल, धरा धर्ममय हो।
मंगल मंगल होए जगत में सब मंगलमय हो।
मंगल मंगल होए जगत में सब मंगलमय हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो।
मंगलमय हो प्रात हमारा, रात सुमंगल हो।
मंगलमय हो प्रात हमारा, रात सुमंगल हो।
जीवन के हर पल हर क्षण की बात सुमंगल हो।
जीवन के हर पल हर क्षण की बात सुमंगल हो।
घर घर में मंगल छा जावे, जन जन मंगल हो।
घर घर में मंगल छा जावे, जन जन मंगल हो।
इस धरती का कण कण पावन औ मंगलमय हो।
इस धरती का कण कण पावन ओ मंगलमय हो।
मंगल मंगल होए जगत में सब मंगलमय हो।
मंगल मंगल होए जगत में सब मंगलमय हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो।
सब जग में मंगल बढ़े, टले अमंगल भाव।
मंगल बढ़े टले अमंगल भाव है प्रमाण की भावना, सब में हो सद्भाव।
है प्रमाण की भावना, सब में हो सद्भाव। जय बोलो परम पूज्य आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज।
महाराज की जय जय जय।